नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। साढ़े चार हो गए हैं और मार्केट अपना एनालिसिस करेंगे। ये वीडियो आपको काम आएगी कल के लिए। कल डेट होने वाली है थर्ड ऑफ जैन, बुधवार का दिन है और कल 2024 की BANKNIFTY की पहली एक्सपायरी है। और इस इंडेक्स ने आज भी काफ़ी हलचल मचाई, काफ़ी मतलब हिलाया मार्केट को। तो कल क्या हो सकता है एक बार एनालिसिस करते हैं। डेली पैटर्न में हमारे पास क्या इन्फॉर्मेशन है और क्या मार्केट में डेवलप हुआ है उसको देखते हैं। देन यहाँ से मोस्ट इंटरेस्टिंग लेवल क्या रहेंगे, ठीक है। तीन दिन से दोस्तों मैं आपके साथ लेवल शेयर कर रहा था, two one eight five zero, two one six seven five. ये ट्रिगर हुआ टेलीग्राम पे, मैंने वहीं से मैसेज डाल दिया कि अब सेल ऑन राइज है, ठीक है। मार्केट अब सेल ऑन राइज है, BANKNIFTY भी निफ्टी भी। उसके बाद मैं ज़्यादा खास अपडेट दे नहीं पाया दोस्तों, बट क्योंकि मेडिकल इमरजेंसी मुझे कहीं जाना पड़ा। आप देख रहे हैं इस बीच का ही टारगेट था और वहाँ पे डिट्टो मार्केट ने लो बनाया है इस बीच में, ठीक है। पर मार्केट अभी तक बुलिश नहीं हुआ है कि मतलब बाय कर लिया जाए, उस प्रकार से नहीं है। देखिए ये जो नंबर है ना, जैसे 21850 दिया मैंने, तो ये ट्रिगर होना इतना आसान नहीं है। तो आप इसको दो प्रकार से यूज, जितना आप इसके करीब से सेल इनिशिएट कर सकें, है ना, ये नंबर उतना अच्छा है, ठीक है। ट्रिगर हो जाए फिर देन यू टर्न है, फिर, फिर मार्केट बाई है, फिर बाई ऑन डिप्स है। फिर ऐसे ही 21675 जितना आप इसके करीब से बाय कर सकें उतना अच्छा। पर अगर हिट हो जाता है फिर यू टर्न है भाई, फिर सेल ऑन राइज है। तो ये एक तरीके से सपोर्ट की तरह काम करेगा, एक तरीके से रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, ये इस प्रकार से चलेंगे। तो अब आप इसको यूज कैसे करना है, पूरा अपना दिमाग लगाइए, अप्लाई करिए, प्रैक्टिस करिए। तीन दिन से आप देख रहे हो 675 नहीं तोड़ता है, बाइंग आ जाती है, ऊपर 850 नहीं तोड़ता है, सेलिंग आ जाती है। आज तोड़ा तो नीचे की तरफ नज़ारा दिखा है, ठीक है। और मार्केट में रिकवरी आई किसकी वजह से, रिलायंस, ऐसी तेजी आई इसमें और अपने ब्रेकआउट जोन पे ट्रेड कर रहा है रिलायंस। ये टेलीग्राम पे मैंने आपको वो इन्फॉर्मेशन दी है, तो प्लीज़ अगर आप टेलीग्राम पे नहीं है तो जुड़ जाइए, ठीक है। ये 2615 के ऊपर, 2615 के ऊपर, इसके ऊपर रिलायंस भाई ब्रेकआउट जोन में है इस लेवल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे आप, और BANKNIFTY अब बियरिश जोन में है, ठीक है। तो यही मैंने आपको सलाह दी, हेज कर लीजिए, नहीं तो पेयर ट्रेडिंग कीजिए दोस्तों, वहाँ पे बहुत मुश्किल है कि आपका लॉस हो, हाँ प्रॉफिट कम होगा। जैसे आप ये देख सकते हैं, कल हमने पेयर उठा लिया था फर्स्ट ऑफ जनवरी को, कहाँ गया, ये रहा, ठीक है।
161 की ये कॉल थी, 48,000 की पी थी सॉरी, ठीक है, और 48,300 की सी थी 179 की। तो टोटल कॉस्ट बनती है लगभग 340 के आसपास। टारगेट 400 450। तो इतना फॉल है, प्रॉफिट कम आया है क्योंकि फोर, 450 की पुट आपकी हो गई, बट भैया सिरदर्दी तो नहीं है, ठीक है, सिरदर्दी तो नहीं है। और ये मुझे पता है, इतना अंदाज़ा है, एक्सपीरियंस जो मेरा काम कर, करता है कि जो एक्सपायरी होगी वो करेक्ट 48,000 पे नहीं हो सकती, या तो वो 48,300 प्लस होगी या फिर वो 47,700 बिलो होगी। अभी एक्सपायरी कल बाकी है और अभी से ही पुट जो है 450 दिखा चुकी है, ठीक है। तो पेयर ट्रेडिंग में ये है, पैसा कम बनेगा बट जो प्रोबेबिलिटी है पैसा बनने की वो बहुत बढ़ जाती है। BANKNIFTY का पेयर ट्रेड, ठीक है। चलिए मार्केट की चर्चा कर लेते हैं और कल के लिए यहाँ पे ये रहेगा Disclaimer, इसको ज़रूर पढ़िए, इसको मैंडेटरी है, इसको समझिए, इसको पढ़ने लिखने समझने के बाद ही आप मेरी वीडियो पे आगे जाइए। अब चलते हैं दोस्तों यहाँ पे। अब जैसे कि आपको पता है इसने 21675 का लेवल हिट किया तो एक बढ़िया नीचे की तरफ हमको डाउन साइड दिखाया, ठीक है। तो अब हमको मार्केट में सेल ऑन राइज का मोमेंटम बना, ठीक है। आप सेल, सेल करते गए होंगे 30-40 30-40 पॉइंट का, तो कहीं आपका 21,600 के आसपास आके ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया होगा, ठीक है, जो डिसिप्लिन के साथ ट्रेड कर रहा होगा उसका, बाकी मैं किसी का नहीं कहता। तो अब यहां से बाई कब बनेगा और अब यहां से अब सेल ऑन राइज कहां से दोबारा कर सकते हैं आप, ठीक है। तो जैसे ही इस लेवल के आसपास आए 216 जैसे आ गया था, मार्केट को दोबारा से सेल कीजिए विद सेम एसएल 21712, इसी एसएल के साथ आपको मैंने सेल बताया था, ठीक है। चलिए अब समझते हैं छोटे टाइम को। जैसे अगर आप यहाँ पे डेली चार्ट में देखेंगे तो ये एक लाइन जो है रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है, पर मार्केट इससे भी नीचे है, तो हम यहीं पे जांचते हैं, परखते हैं कि हमारे को कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे। देखिए ये नीचे गिरा यहाँ से और ये एक इसने फ्लैग पैटर्न बनाया, ठीक है। 5 मिनट के चार्ट पे या तो आप ट्रेंड लाइन पे ट्रेड करना चाहते हैं इसको रख लीजिए, और ये ट्रेंड लाइन यहाँ से बना, मैं यहीं पे आपको ये रहा पैरेलल चैनल, ये खींचिए ये आ गया, ठीक है। अब ये जब तक इसमें है तब तक तो आपको ट्रेड इनिशिएट करना ही नहीं है, ठीक है। कहते इसको बेयरिश फ्लैग है, मतलब इसका ब्रेकडाउन आना चाहिए, बट भैया कोई कंफर्मेशन नहीं है। मार्केट आजकल ऐसे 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 करके ही ऐसे भाग जाता है। तो सिंपल सी बात है, आपको इसको बाय करना है जब तक कि ये इसके ऊपर ना निकले, ठीक है। नंबर नोट कर लीजिए दोस्तों, नंबर मैं जो शेयर करता हूं वो काम करते हैं, ये आप देख रहे हैं, और कितने बेहतरीन तरीके से काम करते हैं। सात सौ चालीस, two one seven four zero, ठीक है। इसके ऊपर अगर निफ्टी निकलता है, मतलब इसके ऊपर निफ्टी अगर निकलता है तो बाय कीजिए फॉर 21,800, then exit. मतलब 2185 या 21815, वही आपको पता है इक्कीस आठ सौ पचास को हिट करने में इसको दिक्कत होगी। तो भैया अपनी श्रद्धा से 815, 820, 822, जहां आपको ठीक लगे एसएल को थोड़ा सा सख्त ट्रेलिंग करते हुए, क्योंकि 740 के ऊपर निकलेगा तो एक बार की तरफ ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। तो हमारा ऊपर का क्या नंबर बना कल के लिए 21740, ठीक है। नीचे जैसे ही ये ट्रेंड लाइन टूटे, ठीक है, जैसे ही ये ठोक देना भाई, ठीक है, सेल कर देना है आपको। अब इस कोई नंबर ही पर्टिकुलर आप नोट करना चाहे वैसे तो 21650 के नीचे आप सेल कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि फिलहाल मार्केट सेल ऑन राइज है जब तक कि इस लेवल के ऊपर नहीं निकलता, ठीक है। और इक्कीस आठ सौ पचास अपना काम वैसे ही करेगा जैसे 4 दिन से करता आ रहा है, उसको नोट कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। तो ये है कल के लिए निफ्टी। उम्मीद है नीचे की तरफ ही जाना चाहिए, जिस प्रकार से इसमें फॉल आया है और जिस प्रकार से पिछले 3 दिन का इसने इसको तोड़ा है। हाँ, रिलायंस है भैया, रिलायंस कुछ भी कर सकता है, और रिलायंस का वेटेज साले का इतना है, वो इसको खींच के यहाँ लेके आ गया, ठीक है। तो लेवल फॉलो करिए दोस्तों, आप, आप भूल जाइए, मैं, मैं जो यहाँ पे आपको बता रहा हूँ आपकी सिरदर्दी कम हो जाएगी। मार्केट तेज है, मार्केट मंदा है, आग लगे, ठीक है। आप नोट करिए यहाँ पे, लो 2615, इस लेवल के ऊपर रिलायंस अगर ट्रेड करता है, ठीक है, तो जैन मंथ का आप भैया स्टडी पर्पस से ट्राई करिएगा, ठीक है, कोई 2640 या 2660 सी ऑप्शन को ट्राई कर सकते हैं विद एस एल ओ 2598। ये नंबर ट्रिगर भी हो जाए एग्जिट कर दीजिएगा, बट अगर इसको ट्रिगर करके दोबारा इस लेवल के ऊपर निकलता है देन ट्रेड दोबारा एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। रिलायंस में आप ये फॉलो कीजिए। निफ्टी में जो मैंने आपको बताया आप नंबर फॉलो कीजिए, ये नंबर के ऊपर निकले बाय, ठीक है, और नीचे 650 640 इसके नीचे जाता है देन अगेन सेल। हम दोबारा से ये लोड तोड़ने जा रहे हैं, सिंपल, ठीक है। आप नंबर फॉलो करिए, पैटर्न को मारिए गोली, मार्केट तेज है मंदा है उसको मारिए गोली, ठीक है। हालांकि मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करता हूँ, जो मुझे दिख रहा है वो मैं बताता हूँ, ठीक है। कल जैसे मुझे मार्केट ग्रीन दिख, आज तेजी दिख रही थी, एज पर जो मैं स्टडी कर रहा था कि भैया ओपनिंग के ऊपर क्लोज कर दिया इतनी गिरावट दिखाने के बाद भी, निफ्टी में भी BANKNIFTY में भी, है ना, मेरा व्यू तो तेजी का बन रहा था आज, ठीक है, पर नंबर क्या था भैया, पी का नंबर ये था, ये लेवल हिट ही नहीं होता अगर आज मार्केट तेजी होती तो। एक नंबर जब आपके पास ऐसा है जो आपको बता देता है कि भैया नहीं मार्केट अब सेल ऑन राइज हो गया है तो अब बाय नहीं करना, तो उससे बड़ी चीज क्या हो सकती है, ठीक है। वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, उसको फॉलो कीजिए। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक का जरूर बटन दबाइएगा, ठीक है। तो फिलहाल market sell on rise mode में है, कब तक? जब तक 21,740 नहीं क्रॉस हो जाता, ठीक है, सिंपल। ये लेवल क्रॉस हो जाए तो फिर मार्केट एक बार को कल के लिए बाई साइड में आ जाएगा, बट वहां पे आपको 21,850 इस नंबर को भी इस, इस ये कितना ताकतवर है इसकी भी आपको रिस्पेक्ट करनी है। 21,810, 820 जो आपको दिखे बुक कर लीजिएगा, ठीक है। अदरवाइज नीचे की तरफ सेल साइड में रहिए। अब आ जाते हैं BANKNIFTY पे। BANKNIFTY दोस्तों यहाँ पे कोई मतलब H D F C bank एक चीज खड़ी हुई थी, अदरवाइज बाकी सारे बैंक में तो सेलिंग हो रही थी। एंड इसने जो क्लोजिंग दी है 47,800 बिलो, वो मतलब ठीक नहीं है भाई, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस ठीक नहीं है, अदरवाइज सपोर्ट है इसके पास। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये इधर जाके रुक जाएगा, ठीक है।
यहाँ पे कहीं पे एक बार आवरली चार्ट लगाते हैं, वहाँ पे थोड़ा हमें क्लियर चीज़ें पता लगेंगी। हाँ ये, हाँ देखिए इसने वहीं पे सपोर्ट लिया है, ठीक है, ये बट तेजी इसको 47,800 के नीचे क्लोज करना अपने आप में एक नेगेटिव साइन है। 47,800 के नीचे क्लोज करना एक नेगेटिव साइन है दोस्तों। अब मतलब विंडो ओपन हो गई है कि शायद आपको 47,300 दिख जाए, है कि नहीं। और पर भैया कल है एक्सपायरी, वेडनेसडे क्या है, BANKNIFTY की है एक्सपायरी, तो लेवल पे ही ट्रेड बनेंगे। यहाँ पे नीचे की तरफ तो सपोर्ट ही निकल के आ रहे हैं 40, जैसे आपके सामने अभी मैंने लाइन खींची है, ठीक है, ये सपोर्ट क्या निकल के, जहाँ पे रुका वहीं पे ही सपोर्ट ही है। 47,700 एक सपोर्ट है, इसको तोड़ता है तो ये एक सपोर्ट है, ये निकल के आ रही है 47,500 से लेके 47,600। तो मैं तो आपको बोलूँगा अवॉइड ही करिए इस जोन में, 47,500 से लेके 47,700 के जोन में BANKNIFTY कल के लिए अवॉइड है, इग्नोर, इग्नोर करना है इसको, ठीक है, इसको छोड़ देना है कल के लिए अगर नीचे की तरफ, क्योंकि डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट तो मोमेंटम मोमेंटम में ही ले लेता है BANKNIFTY. इसको मैं इधर मिलाऊं तो देखिए दोनों का सपोर्ट ही निकल के आ रहा है। हाँ कल एक चीज़ नोट करिएगा, अगर ये 47,500 के बिलो सरक जाता है, ठीक है, इसके नीचे चला जाता है, तो फिर सेल है भाई, फिर आपको 200-250 पॉइंट आराम से मिल जाएंगे, है ना। फिर हमें देखना पड़ेगा क्लोजिंग कहाँ पे आ रही है। अगर क्लोजिंग 47,300 के नीचे आ रही होगी तो ये और भी नेगेटिव बात हो जाएगी, पर वो कल की बात है, कल देखेंगे, ठीक है, क्योंकि फिर ये जो चैनल बना हुआ है फिर तो इस, इसका ब्रेकडाउन आ जाएगा अगर यहाँ कहीं हमें क्लोजिंग मिलती है तो इस जगह। तो कल इंटरेस्टिंग होगा BANKNIFTY को देखना दोस्तों। मैं यही बोलूँगा 47,500 जब तक ब्रेक ना हो कल, ठीक है, तो don't touch BANKNIFTY. And in any case if started trading above 48,000 then don't miss buy button. यहाँ के कॉल राइटर, आज काफ़ी कॉल राइटिंग हुई होगी इधर, वो सब ट्रैप हो जाएंगे, 200-300 पॉइंट BANKNIFTY ऐसे ही भाग जाएगा। बट इसके चांसेस मुझे लगते नहीं है, क्योंकि जिन्होंने राइट किया होगा, ठोका होगा, वो कल के दिन अपना मतलब बना बनाया ग्राउंड थोड़ी छोड़ेंगे जिन पे उन्होंने कब्जा कर लिया है। तो वेट फॉर आ, कल इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करिए, तभी मोमेंटम आपको मिलेगा। एक्सपायरी है, यहाँ के पुट राइटर भी जोर लगाएंगे, तो इस लेवल को ब्रेक होने का वेट करिए, ठीक है। अदरवाइज पेयर ट्रेडिंग से अच्छा कुछ है नहीं। हाँ, पर पेयर ट्रेडिंग कल को आपको कल के उसमें नहीं करनी है, नेक्स्ट वीक के उसमें करनी है, ठीक है। चलिए, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.